हेलो नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल कॉम्टीशन जर्नी में और आज का हमारा टॉपिक है आयादी संधी तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आयादी संधी होता क्या है तो जब ए, ए, ओ, ओ, ऑ, के बाट कोई भिन स्वरा है तो उनके स्थान पर ए का, ए का क्या हो जाएगा? ए का हो जाएगा, और ए का क्या हो जाएगा? ए का हो जाता है आयब। और ओ का हो जाता है आव। ठीक है तो स्वरों के इस मेल ए, ए, वेल और इससे हुए परिवर्तन को हम क्या बोलेंगे आधिस अन्र, जैसे हम लोग एक इक्जामपल ले सकते हैं, शेधन अन, तो क्या हो जाएगा ही, शेधन, ठीक है, इसी प्रकार से हम एक्जामपल देखेंगे, जैसे हम ए और आ से क्या बन जाएगा, ए तो इसमें हम लोग example क्या ले सकते हैं ने धन अन ये देखते ही पहचार में आ जाते हैं शब्धी ये आयादी संदिके हैं ठीक है ये देखिए ए ने धन अन तो ये नैन इसकी वरकार से शे धन अन तो ये क्या हो जाएगा शय अन ठीक है अब अगर ए धन आ कुछ जोड़न तो क्या हो जाएगा आय जैसे गैधन अक रावर गायक फिर नै धन अक ये हो जाएगा नायक इस तरीके से और अगर हम ए धन इ को जोड़े तो क्या बन जाएगा आय ये भी आसान है इसके एक्जामपल भी हम लोग ले सकते हैं जैन ऐ धन इका तो क्या हो जाएगा नायक इक कर फिर अगर मैं गैदन इका इसको जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा गाय का कि कि इस तरीके से तो और हम लोग किसका ले सकते हैं जैसे हम लोग पोधन आ को जोड़ेंगे तो यह क्या हो जाएगा अव जैसे पोधन अन यह क्या हो जाएगा पवन कहीं एक्जाम में पूछा जा चुका है और अगर होधन अन को जोड़ेंगे तो यह क्या हो जाएगा हवन भोधन अन को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा भवन और अगर हम अधन आ को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आव जैसे अधन अक तो यह हो जाएगा पाबक शौधन अक यह हो जाएगा शौबक इस तरी के समय ठीक है अब अगर हम आओ और छोटी ए को जोड़ेंगे क्या बन जाएगा इसके देखे क्या समझ में आ रहा है यह बन जाएगा आवी है ना उसे क्या नौधन एक इससे क्या बन जाते है नाविक यह ठीक है एकसाम बुच्छा आ चुका है और देख के समझ में भी आ रहा है और अगर हम औ धन उ को जोड़ेंगे तो यह क्या बन जाएगा आवी जैसे भाव धन उक तो यह क्या हो जाएगा भावुक तो यह हमारा पूरा हो गया आज का प्लास यह हो क्या आदिसंदी के बारे में और अगर आपको यह प्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे सब्सक्राइब कर दीजे और अगर आगे भी आप मेरे वीडियोज देखना चाहते हैं तो प्लीज साइट की बेल आइकॉन पे क्लिक कर दीजे थैंक्यू